Good morning all of you. स्वागत है आपका Easy Learning की एक नई वीडियो में। आज आप लोगों को थोड़ा सा पीछे बैकग्राउंड साउंड की प्रॉब्लम हो सकती है तो प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं बच्चों। आज का टॉपिक हम कर रहे हैं Socialism in Europe, 9th class history का सेकेंड चैप्टर, जिसमें आज हम टॉपिक शुरू करेंगे 1.3 the coming of Socialism in Europe. बच्चों जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं टॉपिक को, the coming of Socialism in Europe. ठीक है, देखो अगर हम बात करते हैं जो आइडियाज़ जनरेट हो रहे थे, जैसे हमने इससे पिछले पार्ट में पढ़ा था, कंजर्वेटिव्स थे, लिबरल्स थे और रेडिकल्स थे। ये सब अलग-अलग आइडियोलॉजी रखते थे और अलग-अलग आइडियाज़ डेवलप हो रहे थे इस टाइम में, जिसमें से जो Socialism का आइडिया था ये सबसे ज़्यादा फार रीचिंग विजन था, जिसने सोसाइटी को Socialism, सोशलिस्ट सोसाइटी बनाने में मदद करी। अगर नाइनटीन सेंचुरी के मिड की बात करते हैं यूरोप में, जो Socialism था ये एक ऐसा आइडिया था, वेल नोन बॉडी थी आइडिया की, जिसने लोगों को बहुत बड़े स्तर पर लोगों के अटेंशन को अपनी तरफ खींचा था। ठीक है, सोशलिस्ट लोग थे। देखो हमने पढ़ा कि लिबरल्स की बात करते हैं, वो प्राइवेट प्रॉपर्टी के अगेंस्ट नहीं थे, रेडिकल्स प्राइवेट प्रॉपर्टी के थोड़ा अगेंस्ट थे, कंजर्वेटिव तो बिल्कुल भी नहीं थे। तो यहाँ पर बात करते हैं, अगर हम बात करें जो लोग Socialism की, समाजवाद की बात करते हैं, वो कहते हैं समाज की ज़मीन होनी चाहिए, ना कि किसी एक की। यानी ये प्राइवेट प्रॉपर्टी के अगेंस्ट थे, ये देखते थे कि प्राइवेट प्रॉपर्टी ही सभी तरीके की सामाजिक बुराइयों का कारण थी उस समय पर। ऐसा क्यों था? अगर इंडिविजुअल लोग जिनकी प्रॉपर्टी है वो दूसरों को काम दे रहे हैं, ठीक है, दूसरों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं, लेकिन प्रॉपर्टी उनकी खुद की प्रोप्राइटेड है जिसमें उनके पर्सनल गेन छुपे हुए हैं, वो अपनी लेबर के वेलफेयर के लिए कुछ भी नहीं कर रहे, जिन्होंने उस प्रॉपर्टी को प्रोडक्टिव बनाया। तो ऐसे में जो प्रॉफिट है ये सिर्फ और सिर्फ लैंड ओनर्स को ही बेनिफिट देगा, ना कि उस लेबर को जो वो उस प्रॉपर्टी को प्रोडक्टिव बना रही है या उस प्रॉपर्टी पे काम कर कर उससे कुछ जनरेट करके दे रही है इनकम। अगर पूरी सोसाइटी की जगह पर किसी एक सिंगल इंडिविजुअल के कंट्रोल में रही प्रॉपर्टी, तो ज़्यादातर जो अटेंशन होगी वो कलेक्टिव सोशल इंटरेस्ट पर नहीं हो पाएगी। इसीलिए हमें ज़रूरत है समाजवाद को बढ़ाने की। ठीक है, अगर हम पूरी की पूरी ये माने सोसाइटी ज़मीन पर अगर कंट्रोल रखती तो ऐसे में इंडिविजुअल प्रॉफिट नहीं बढ़ पाते, सोशल वेलफेयर बढ़ना चाहिए था। तो सोशलिस्ट थे, इस तरीके के चेंज चाहते थे, इसके लिए उन्होंने कैंपेन शुरू करे। किस तरीके के चेंज? कि प्रॉपर्टी के ऊपर से इंडिविजुअल राइट को ख़त्म कर कर सोशल राइट्स को बढ़ावा दिया जाए।
ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> चलिए, अगर प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं होगी तो उसे कैसे ऑपरेट करेंगे सोसाइटी को, सोशलिस्ट सोसाइटी किस बेसिस पे बनेगी, इसके बारे में देखते हैं। तो जो सोशलिस्ट थे उनका फ्यूचर को लेकर अलग-अलग विजन थे, जिनमें कुछ आइडियाज़ थे कोऑपरेटिव्स के। कोऑपरेटिव्स किसको बोलते हैं बच्चों? कोऑपरेटिव्स ऐसी कंडीशन होती है जहाँ पर ज़मीन पर किसी एक का अधिकार नहीं होता, सरकार ज़मीन देती है, सब लोग मिलकर प्रोडक्शन करते हैं और जो भी प्रोड्यूस निकलता है उसे लोगों की लेबर के बेसिस पर उनमें बांट दिया जाता है। जिसने जितनी ज़्यादा लेबर प्रोवाइड करेगी करेगा उसे उतना ज़्यादा प्रोड्यूस मिलेगा। तो रॉबर्ट ओवन थे, है ना, ये एक इंग्लिश मैन्युफैक्चरर थे, यानी इंग्लैंड के मैन्युफैक्चरर थे, जिन्होंने कोऑपरेटिव कम्युनिटी बनाने के बारे में सोचा, जिसका नाम दिया गया न्यू हार्मनी। ठीक है, न्यू हार्मनी नाम से उन्होंने कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाई। कहाँ पर? यूएसए में एक स्टेट है, नाम है इंडियाना। ठीक है, इंडियाना में कोऑपरेटिव कम्युनिटी बनाने का काम किया। दूसरे सोशलिस्ट थे, वो ये मानते थे कि जो कोऑपरेटिव्स हैं वो सिर्फ इंडिविजुअल एफर्ट पर बहुत बड़े स्केल पर नहीं बनाए जा सकते, इसीलिए उन्होंने सरकार से ये मदद कर, कहा, सरकार से ये अपील करी कि सरकार इनकरेज करे कोऑपरेटिव्स को बढ़ाने में। जैसे सपोज करो मैं हूँ, अगर मैं कोऑपरेटिव बनाना भी चाहूँगा तो कितने बड़ी ज़मीन पे कोऑपरेटिव बना पाऊँगा, जो मेरे अधिकार में होगी या जो जिन लोगों को मैं जोड़ रहा हूँ उनके अधिकार में होगी। जबकि सरकार अगर कोऑपरेटिव को इनिशिएट करवाएगी, सरकार इनकरेज करेगी, तो बहुत बड़े स्केल पर कोऑपरेटिव शुरू किए जा सकते हैं। फ्रांस के लिए देखते हैं एग्जाम्पल के रूप में, तो लुइस ब्लांक नाम के वहाँ पर थे फिलोसफर, है ना, जो मतलब एक तरीके से रिफॉर्मर कहेंगे, जो चाहते थे कि सरकार क्या करे, कोऑपरेटिव्स को इनकरेज करे और कैपिटलिस्ट एंटरप्राइजेस को रिप्लेस कर दे। कैपिटलिस्ट एंटरप्राइजेस क्या होते हैं? ऐसी कंपनी, ऐसी इंडस्ट्रीज या ऐसे एंटरप्राइजेस जहां पर प्रोडक्शन के सारे रिसोर्सेज पर अधिकार या मालिकाना अधिकार किसी एक व्यक्ति का होता है, वो व्यक्ति अपने हिसाब से ही प्रोडक्शन करता है, अपने हिसाब से रेट तय करता है। तो इस तरीके के एंटरप्राइजेस को हम कैपिटलिस्ट एंटरप्राइजेस और इस तरीके की इकोनॉमी को कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के रूप से जानते हैं, नाम से जानते हैं। ये जो कोऑपरेटिव्स थे ये लोगों के एसोसिएशन के साथ जुड़े हुए थे, जो लोग एक साथ मिलकर प्रोडक्शन करा करते थे और प्रॉफिट्स को आपस में अपने वर्क के बेसिस पर बांट लिया करते थे। ठीक है, इन्हें हम कोऑपरेटिव्स के नाम से जानते थे। चलिए बच्चों आगे का टॉपिक पढ़ते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट नाम आ गया कार्ल मार्क्स। ठीक है, कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंजल्स, अगर हम इनकी बात करें तो इन्होंने भी इसी बॉडी में यानी Socialism की बॉडी में नए आर्गुमेंट्स जोड़ दिए। मार्क्स ने कहा कि जो इंडस्ट्रियल सोसाइटी है वो कैपिटलिस्ट थी, कैपिटलिस्ट लोगों का उन सभी कैपिटल पर अधिकार हुआ करता था जो फैक्ट्री में इन्वेस्ट की जाती थी, और जो प्रॉफिट है वो सारा का सारा वर्कर्स के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता था, लेकिन रख लेते थे इंडस्ट्रियलिस्ट लोग।
ये जो इस वजह से जो कंडीशन थी वर्कर की वो इम्प्रूव नहीं हो पा रही थी। क्यों? क्योंकि सारा का सारा प्रॉफिट मालिक के पास चला गया, तो वर्कर कभी भी फ़ायदे में रह पाएगा? वर्कर तो कभी अमीर नहीं हो पाएगा, वो बेचारा गरीब का गरीब रह गया, जबकि काम सारा वर्कर ही कर रहा है। ठीक है, तो इससे सारे प्रॉफिट प्राइवेट कैपिटलिस्ट के पास जा रहे थे, यही नुकसान की बात थी। तो वर्कर्स को क्या करना चाहिए, इस तरीके के कैपिटलिज्म को ओवरथ्रो कर देना चाहिए, यानी इससे इसके ऊपर हावी हो जाए, ठीक है, और जितनी भी प्राइवेट प्रॉपर्टी है उस पर खुद रूल करें। मार्क्स का मानना था कि सभी वर्कर्स को अपने आप को कैपिटलिस्ट एक्सप्लॉयटेशन यानी कैपिटलिस्ट लोगों के द्वारा किए जाने वाले शोषण से खुद को आज़ाद करने की ज़रूरत है। वर्कर्स को मिलकर एक रेडिकली सोशलिस्ट सोसाइटी बनाने की ज़रूरत है। रेडिकली मतलब समझना, वही लोग जो बहुत तेज़ी से बदलाव चाह रहे हैं, है ना। रेडिकली सोशलिस्ट सोसाइटी को बनाने की ज़रूरत है जहाँ पर सारी की सारी संपत्ति पर सोसाइटी का कंट्रोल होगा या सोशली जिसे कंट्रोल किया जाएगा। इस तरीके से कम्युनिस्ट सोसाइटी बनाई जा सकती है। इन्होंने वर्कर्स को कन्विंस करने की कोशिश करी कि कैपिटलिस्ट के साथ में जितने भी कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं उन पर तुम अपनी अपनी जीत रखो, अपने आप को हावी रखो, ठीक है। तो जो कम्युनिस्ट सोसाइटी थी इसको उन्होंने नेचुरल सोसाइटी माना फ्यूचर के लिए कि ये ही कम्युनिस्ट सोसाइटी आने वाले फ्यूचर में नेचुरल सोसाइटी बनेगी, ठीक है। तभी जाकर हम अपने इस व्यवस्था को, इकोनॉमी को ज़्यादा डेवलप कर पाएंगे, वर्कर्स की कंडीशन को सुधार पाएंगे या इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम को बना पाएंगे कि सभी के पास जो इनकम हो वो उसमें थोड़े थोड़े से ही। चलिए बच्चों अब शुरू करते हैं topic number 1.4, support of socialism. Socialism को सपोर्ट किसने करा? तो 1870s में सोशलिस्ट जो आइडिया थे वो पूरे यूरोप में फैलने लगे। इसमें क्या हुआ, इन्होंने एफर्ट्स और सोशलिस्ट जो फॉर्म थी इन लोगों ने मिलकर मतलब अपने एफर्ट्स के द्वारा एक इंटरनेशनल बॉडी बना ली जिसका नाम दिया गया सेकेंड इंटरनेशनल, ठीक है। तो आपसे अगर ये पूछा कभी जाएगा कि सोशलिस्ट इंटरनेशनल बॉडी का नाम क्या है, तो आपको पता होना चाहिए सोशलिस्ट से सेकंड बना लो और इंटरनेशनल से इंटरनेशनल, तो सेकंड इंटरनेशनल नाम था। जो वर्कर्स थे इंग्लैंड और जर्मनी के, उन्होंने भी एसोसिएशंस बनाने शुरू कर दिए ताकि वो बेहतर ज़िंदगी और अच्छी वर्किंग कंडीशन के लिए लड़ सकें, ठीक है। यानी वो लड़ाई लड़ सकें ताकि उनकी ज़िंदगी को बेहतर बनाया जा सके, अच्छी उन्हें वर्किंग कंडीशन मिल सके, है ना। इन लोगों ने फंड सेटअप करे ताकि ऐसे लोग जो कि ऐसे मेंबर्स जो डिस्ट्रेस के समय पर हैं, जब बुरा वक्त आए तो उन लोगों की मदद की जा सके। और इन लोगों ने डिमांड करना शुरू करा कि भैया वर्किंग आवर्स कम करो, हम इतनी देर इतनी देर तक काम नहीं करेंगे, वर्किंग आवर्स लिमिटेड होने चाहिए। और इन्होंने वोट देने के अधिकार की भी मांग करनी शुरू कर दी। जर्मनी की बात करते हैं, जर्मनी में इस तरीके के एसोसिएशन सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक पार्टी के साथ जुड़ गए। जो सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक पार्टी थी वहाँ की, उसके साथ में सोशलिस्ट लोग जुड़ गए या एसोसिएशन जुड़ गए और इन्होंने ही एसपीडी को मदद करी कि वो पार्लियामेंट में सीट्स जीत सके। 1905 में जो सोशलिस्ट थे और जो ट्रेड यूनियनिस्ट थे, ट्रेड यूनियनिस्ट मतलब ट्रेड यूनियन जो बनाते हैं, इन लोगों ने मिलकर ब्रिटेन में लेबर पार्टी बनाई, ठीक है। लेबर पार्टी बच्चों अभी ये जो वहाँ पर शासन में है, याद रखिएगा ये चीज़। तो इन्होंने वहाँ पे लेबर पार्टी बनाई और फ्रांस में इन लोगों ने मिलकर सोशलिस्ट पार्टी बनाने का काम किया। 1944 तक की बात करते हैं तो जो सोशलिस्ट लोग थे ये कभी भी, ध्यान रखना, कभी भी यूरोप में कहीं पर भी गवर्नमेंट बनाने में सक्सेसफुल नहीं थे। कौन लोग ये सोशलिस्ट लोग जो समाज का अधिकार चाहते थे ज़मीन पर। ऐसा क्यों? क्योंकि जो कंजर्वेटिव लोग हैं, जो लिबरल्स लोग हैं, वो कभी भी प्राइवेट प्रॉपर्टी को छीनने देंगे, है ना। मान के चलो कोई मुझसे कह दे तुम्हारी ज़मीन हम ले ले रहे हैं, तो मैं देने दूंगा किसी को? तो इसी वजह से ये 1914 तक कहीं पर भी सरकार नहीं बना पाए थे। अगर हम बात करते हैं <clears throat> पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स में, जब इनके आइडियाज़ को रिप्रेजेंट करने के लिए स्ट्रॉन्ग फिगर्स मिली, जिन्होंने इनको लेकर, इनके आइडियाज़ को लेकर नए नए लॉ बनाए, तो ये जो कंट्रीज, ये जो गवर्नमेंट थी, ये इस समय पर रन तो की जा रही थी कंजर्वेटिव, लिबरल्स और रेडिकल्स के द्वारा, लेकिन सोशलिस्ट वाले जो रिप्रेजेंटेटिव पहुंच गए थे पार्लियामेंट में, उन लोगों ने नए नए लॉ बनवाने में मदद करी ताकि Socialism को बढ़ावा दिया जा सके। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। चलिए अब टॉपिक नंबर टू है the Russian revolution. The Russian revolution को हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। आज के लिए सिर्फ इतना ही। जितना मैं कराता जा रहा हूँ आप लोग ट्राई करिएगा कि उतने शॉर्ट नोट्स बनाने का, है ना, वरना मैं ट्राई करूँगा कि मैं टेलीग्राम लिंक प्रोवाइड कर दूंगा या ड्राइव लिंक प्रोवाइड कर दूंगा नोट्स के लिए, ताकि आपको इसके रिटन नोट्स मिल सके। चलिए बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।